Hello everyone, welcome to Knowledge Center for You. आज की वीडियो में हम ssc mts के प्रीवियस ईयर के जो भी एग्जाम्स में क्वेश्चंस रिपीट हो चुके हैं उन क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है उन स्टूडेंट्स के लिए जो लोग ssc mts exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो से आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी। जो भी एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछ लिए गए थे प्रीवियस ईयर में, तो उन क्वेश्चंस को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो भारत की सबसे लंबी कौन से राज्य की तटरेखा है? तो आंसर आते होंगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए, गुजरात की सबसे लंबी तटरेखा है। इसकी तटीय रेखा ये 1214 किलोमीटर है, जो कि भारत की कुल भूमि के तट का लगभग 23% भाग है। और गुजरात की तटरेखा ये भारत के 9 राज्य और 4 केंद्र शासित प्रदेश से लगती है। तो वो कौन से राज्य हैं? तो गुजरात, आंध्र प्रदेश, केरल, कर्नाटक, गोवा, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। ये भारत के 9 राज्य हैं जिनसे गुजरात की तटीय रेखा लगती है। और केंद्र शासित प्रदेश हैं अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, पुदुचेरी और दीव दमन। और देखिए, यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है कि भारत के कौन से केंद्र शासित प्रदेश की तटरेखा सबसे लंबी है, तो उसका आंसर होगा अंडमान निकोबार। ठीक है, इसकी तटरेखा सबसे ज़्यादा लंबी है, वो है 1962 किलोमीटर। तो आप ये भी याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी काफ़ी होगी। अब नेक्स्ट देखते हैं, भारत सरकार के फसल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन वाणिज्यिक फसलों का समूह आता है? तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा, जूट, चाय और कॉफ़ी, इन वाणिज्य फसलों का समूह आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अंतर्गत परम संप्रभु कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा भारत की जनता ये संविधान के अंतर्गत परम संप्रभु है। ये सभी क्वेश्चंस जो मैं कवर कर रही हूँ वो सभी रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में पूछ लिए गए थे। नेक्स्ट है, निम्न में से किसका संबंध भौतिक पर्यावरण से नहीं है? तो देखिए, भौतिक पर्यावरण से किसका संबंध नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, गोलार्ध यानी हेमिस्फीयर का संबंध ये भौतिक पर्यावरण से नहीं है। ये पृथ्वी के मानचित्र के वो दो हिस्से हैं जो भूमध्य रेखा द्वारा उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में बराबर विभाजित किए जाते हैं।
अब अगला क्वेश्चन है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां कौन सा वाद्य बजाते हैं? तो इनका संबंध ये शहनाई से आता है। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां ये हिंदुस्तान के मशहूर शहनाई वादक थे। इनका जन्म बिहार में हुआ था और 2001 में उन्हें भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। अब नेक्स्ट है, पौधों में तरल रूप में पानी की कमी को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा परासरण यानी ऑस्मोसिस। अब नेक्स्ट है, कौन सी मेमोरी स्थायी और स्थिर दोनों होती है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा रोम यानी रीड ओनली मेमोरी ये स्थायी और स्थिर ये दोनों होती है। रोम ये नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती है। इस मेमोरी में कंप्यूटर फंक्शनैलिटी से रिलेटेड दिशा निर्देश रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोदी सरकार ने केंद्र में निम्नलिखित में से किस आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी योजना आयोग यानी प्लानिंग कमीशन। अब नेक्स्ट है, भारत में गरीबी का मापन निम्न में से कौन से मानदंड द्वारा किया जाता है? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी कैलोरी ग्रहण करना। इससे भारत में गरीबी का मापन किया जाता है। अब नेक्स्ट है, भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की नियुक्ति ये भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। भारत के वर्तमान में अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया ये के के वेणुगोपाल हैं। इन्होंने 30 जून 2017 से पद ग्रहण किया है, ठीक है, और ये भारत के 15वें अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया हैं। इनकी नियुक्ति भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी उनके द्वारा की गई थी। और वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन हैं? तो रामनाथ कोविंद ये वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति हैं। निम्न में से किस राज्य ने कमजोर वर्ग को बढ़िया भोजन रियायती दर पर उपलब्ध कराने के लिए हाल में अन्नपूर्णा रसोई की योजना शुरू की थी? तो इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश। अब नेक्स्ट है, आँख के लेंस किसके पीछे होते हैं? तो देखिए प्यूपिल के पीछे होते हैं आँख के लेंस, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अब नेक्स्ट है, निम्न में से किस राज्य को मसालों का उद्यान कहा जाता है? तो भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसे मसालों के उद्यान के नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा, केरल को मसालों के उद्यान के नाम से जाना जाता है। केरल में 50% नागरिक कृषि पर निर्भर हैं। नारियल, रबड़, काली मिर्च, अदरक, चाय, इलायची, काजू और कॉफ़ी इत्यादि का उत्पादन केरल में होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर बनवाया था?
तो अमृतसर का स्वर्ण मंदिर जिसे गोल्डन टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है, तो उसका निर्माण किसने किया था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा Guru Arjan Dev. Option D A correct होगा। ठीक है, ये पंजाब के अमृतसर में स्थित है स्वर्ण मंदिर। इसे दरबार साहिब के नाम से भी जाना जाता है। इसे 1577 में सिखों के चौथे गुरु गुरु रामदास ने इसकी शुरुआत की थी और पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव ने इस मंदिर की स्थापना की। तो आप याद रखिएगा, इस मंदिर की शुरुआत ये गुरु रामदास द्वारा की गई थी और इस मंदिर की स्थापना ये गुरु अर्जुन देव द्वारा की गई। अब नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र का नया महासचिव कौन चुना गया है? तो संयुक्त राष्ट्र का नया महासचिव है Antonio Guterres. Option B correct होगा। ये पोर्तुगाल के हैं और इन्होंने 1 जनवरी 2017 को अपना पद ग्रहण किया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेपेटाइटिस किसकी बीमारी है? तो हेपेटाइटिस ये बीमारी लीवर यानी यकृत में होती है। ये बीमारी हेपेटाइटिस बी वायरस के कारण होने वाली एक संक्रमित बीमारी है जो मनुष्य के साथ बंदरों की प्रजाति के लीवर को संक्रमित करती है। तो याद रखिएगा, हेपेटाइटिस बी बीमारी ये लीवर को संक्रमित करती है, जिसके कारण से लीवर में सूजन और जलन पैदा होती है और इसी को हेपेटाइटिस कहते हैं। अब नेक्स्ट है, भारत का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो अगर भारत के पठार की बात की जाए तो भारत का सबसे ऊंचा पठार है डेक्कन पठार, ओके, यानी दक्षिणी पठार। ये भारत का सबसे ऊंचा पठार है। इस पठार को प्रायद्वीपीय पठार के नाम से भी जाना जाता है। ये पठार इतना विशाल है कि इसमें भारत के आठ राज्य स्थित हैं। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है, तो पामीर का पठार ये विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। मंत्रिपरिषद के आकार एवं सदस्यता के बारे में निर्णय कौन करता है? तो इसका आंसर होगा प्रधानमंत्री। ये मंत्रिपरिषद के आकार और सदस्यता के बारे में निर्णय करते हैं। और मंत्रिपरिषद के सदस्य सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। अब नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल क्या है? तो ये एक इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट है। अब लास्ट क्वेश्चन है हमारा, पुरुष एवं महिला साक्षरता में सर्वाधिक अंतराल वाला राज्य कौन सा है? तो पुरुष एवं महिला के साक्षरता में सर्वाधिक डिफरेंस वाला राज्य है राजस्थान। ठीक है, यहाँ पर महिलाओं से ज़्यादा पुरुषों की संख्या है और अगर भारत का सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता वाला राज्य देख लिया जाए तो वो केरल होगा। पुरुषों से अधिक महिला की साक्षरता वहाँ पर ज़्यादा है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। जो भी प्रीवियस ईयर में ssc mts में क्वेश्चन पूछ लिए गए थे जनरल अवेयरनेस के, उन क्वेश्चंस को हमने आज की वीडियो में डिस्कस किया। आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर लीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लीजिए। हम ऐसे ही कई इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए शेयर करते रहते हैं जो कि आपके हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।